गाइस, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 21 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्टडी जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये आपको हमारी Current affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। तो ये सभी कंटेंट है, आप देख लीजिएगा। और इसके लिए आपको हमारा PDF कोर्स यदि परचेज़ करना है तो उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। और कोई भी अगर आपका डाउट हमारे PDF कोर्स से संबंधित तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 19 फरवरी को पढ़े गए Current Affairs क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। जी अशोक कुमार, ये इंडिया के first national maritime security coordinator यानी कि एनएमएससी अपॉइंट किए गए हैं। फिनटेक कंपनी रूपी पे, इसने एक new age digital banking super app launch किया है जिसका नाम है एनवाईई। येस बैंक ने एग्री इन्फिनिटी प्रोग्राम लॉन्च किया है। भारत में लगभग 4000 लोकेशंस पर point of sale solutions provide कराने के लिए कोटक महिंद्रा बैंक ने इजी टैप के साथ टाई अप किया है। स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक ने interest only home loan facility launch की है। आपको जानना चाहिए कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस ने फॉर्चून मैक्सिमाइजर प्लान लॉन्च किया। यूएस और बांग्लादेश, इन दोनों ही कंट्रीज़ की एयर फोर्सेज ने bilateral tactical airlift exercise COPE South 22 conduct करने का ऐलान किया है। इंडिया स्वामित्व स्कीम के तहत लगभग 6 लाख गांवों का डिजिटल मैप तैयार करेगी। Ministry of road transport and highways इसने एक नोटिफिकेशन जारी किया है जिसके तहत बाइक पर जो पीछे बैठते हैं, जो पिलियन राइडर होते हैं, 4 साल से कम के बच्चे, इनके लिए भी हेलमेट्स मैंडेटरी रहेगा, कंपलसरी रहेगा। चन्नवीरा कनवी, ये कन्नड़ लैंग्वेज के कवि थे, इनका हाल ही में निधन हो गया। इंडियन एयरक्राफ्ट तेजस मार्क 1, इसने सिंगापुर एयर शो 2022 में पार्टिसिपेट किया। इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने new and renewable energy technology में सहयोग के लिए एक लेटर ऑफ इंटेंट साइन किया है। इंडियन रेलवे भारत की first ever cable stayed rail bridge इसे जम्मू एंड कश्मीर में बना रहा है, कंस्ट्रक्ट कर रहा है, जो कि आंजी रिवर पर बनेगा। आपको जानना चाहिए union minister of ports, shipping and waterway Sarbananda Sonowal, इन्होंने हल्दिया जो कि आपका वेस्ट बंगाल में है यहाँ से, और पांडु जो कि आपका असम में है, इन दोनों के बीच जो स्टील की जो पहली खेप है, जो इसका शिपमेंट है, उसको हरी झंडी दिखाई और ये बांग्लादेश से होता हुआ गया। चलिए अब देखते हैं 21 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs. पहले आप ये भी जान लीजिए कि हिमाचल प्रदेश ने इसका जो फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी पार्क है ये मंडी के बुला वैली में बनेगा। India's first water taxi service was inaugurated in which state? तो पूछा जा रहा है कि भारत की पहली जल टैक्सी सेवा का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी है महाराष्ट्र। तो देखिए ये जो इंडिया की फर्स्ट वाटर टैक्सी सर्विस है जिसको महाराष्ट्र में इनॉग्रेट किया गया, ये नवी मुंबई एरिया को मेनलैंड मुंबई से कनेक्ट करेगी। और महाराष्ट्र के जो चीफ मिनिस्टर हैं उद्धव ठाकरे, इन्होंने बेलापुर जेटी को इस मौके पर इनॉग्रेट किया। और जो union minister for ports shipping and waterways है सर्बानंदा सोनोवाल, इन्होंने इस वाटर टैक्सी को हरी झंडी दिखाई है। हाल ही में हमने पढ़ा था कि महाराष्ट्र के हेल्थ मिनिस्टर ने कैंसर से लड़ने के लिए होप एक्सप्रेस लॉन्च करने की घोषणा की है। Freedom convoy is a phrase currently in use in the context of COVID-19 vaccination in which country? Question में पूछा जा रहा है कि फ्रीडम कॉन्वॉय वर्तमान में किस देश में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के संदर्भ में प्रयोग में आने वाला एक फ्रेज है या फिर आप कह सकते हैं एक शब्द टाइप है। तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है कनाडा। जानेंगे इस बारे में, देखिए काफ़ी चर्चा में ये विषय बना हुआ है। देखिए जनवरी 28 से अगर हम बात करें तो कनाडा में एक काफ़ी ब्लॉकेज, ब्लॉकेज टाइप का चल रहा है। ये चल रहा है जो ट्रक, जो ट्रकर्स होते हैं, जो ट्रक ड्राइवर्स होते हैं, जो ट्रक ले जाते हैं एक से दूसरी जगह पर। तो आप सभी जानते हैं कि कनाडा और अमेरिका बॉर्डर टच करते हैं। तो कनाडा से जो अमेरिका में ट्रक जाते हैं और फिर वो वापस आते हैं, तो उनके लिए कनाडा गवर्नमेंट ने शुरू से ही मैंडेटरी करा हुआ है कि आप तभी यूएस से कनाडा में एंटर कर पाएंगे यदि आप फुली वैक्सीनेटेड हैं। यही बात जो है ट्रकर्स को जो है अच्छी नहीं लग रही है, ठीक है, वो इस बात से एग्री नहीं कर रहे हैं कि फुली वैक्सीनेटेड होना ज़रूरी है। इसलिए उन्होंने क्या किया है, प्रोटेस्ट कर रहे हैं और डिमॉन्स्ट्रेशंस कर रहे हैं और ख़ुद को वे फ्रीडम कॉन्वॉय का नाम उन्होंने दिया है। तो ये जो मेजर प्रोटेस्ट है ये कनाडा की जो कैपिटल है ओटावा, यहाँ पर जो है इसका काफ़ी प्रभाव देखने के लिए मिला हुआ है। इसी वजह से जो कनाडा के प्राइम मिनिस्टर हैं जस्टिस जस्टिन ट्रूडो, इन्होंने इमरजेंसी पावर भी अपनी यूज़ की है और कनाडा के इतिहास में पहली बार इस तरह की पावर यूज़ की जा रही है, जिसके तहत जो ये एंटी गवर्नमेंट ट्रक प्रोटेस्ट है इसके खिलाफ जो है कड़ी कार्रवाई की जा सकती है।
Which of the following will be the first country to adopt India's UPI system? Question में पूछना है कि निम्नलिखित में से कौन भारत की यूपीआई प्रणाली को अपनाने वाला पहला देश होगा। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है नेपाल। देखिए नेपाल ये भारत के बाहर पहली ऐसी कंट्री बन गई है जिसने यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, जिसे आप यूपीआई के नाम से भी जानते हैं, इसको एज अ पेमेंट्स प्लेटफॉर्म जो है यूज़ करने के लिए मंजूरी दे दी है या फिर यूज़ करना शुरू ये करने वाला है। आपको जानना चाहिए इसके लिए जो एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड है, जो कि एनपीसीआई की इंटरनेशनल आर्म है या इंटरनेशनल विंग है, इसने गेटवे पेमेंट सर्विस यानी कि जीपीएस और मैनम इन्फोटेक इन दोनों के साथ पार्टनरशिप की है। आपको जानना चाहिए कि गेटवे पेमेंट सर्विस यानी कि जीपीएस ये नेपाल में ऑथोराइज्ड पेमेंट सिस्टम ऑपरेटर है और जो मैनम इन्फोटेक है ये यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस नेपाल में डिप्लॉय करेगा। A direct flight between Delhi and Khajuraho under the Udan scheme inaugurated. Khajuraho was built by which dynasty? Question में पूछ रहे हैं कि उड़ान योजना के तहत दिल्ली और खजुराहो के बीच सीधी उड़ान का उद्घाटन हाल ही में किया गया। आपको बताना है कि खजुराहो का निर्माण किस राजवंश ने करवाया था। ये क्वेश्चन किसी भी तरह से बन सकता है, ये ऐसे भी बन सकता है कि उड़ान स्कीम के तहत हाल ही में दिल्ली से किस यूनेस्को साइट के बीच में एक डायरेक्ट फ्लाइट लॉन्च की गई है। इस तरह से ये क्वेश्चन बन सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और मुझको इस तरह से बनाना अच्छा लगा इसलिए मैंने इसमें डायनेस्टी के साथ इसको लिंक कर दिया है, ताकि आपके यदि आप हिस्ट्री जैसे सब्जेक्ट्स पढ़ते हैं किसी एग्जाम में तो वहाँ पर भी आपको ये क्वेश्चन यूज़फुल लगे। और Current Affairs का तो ये है ही, ठीक है। तो सही आंसर हमारा यहाँ पर है ऑप्शन सी, चंदेला डायनेस्टी। जानेंगे इसके बारे में। खजुराहो का नाम आपने सभी ने सुना होगा। ये एक एंशियंट सिटी है जो कि अपने मैग्निफिशेंट टेम्पल्स और स्कल्पचर्स के लिए जानी जाती है। ये मध्य प्रदेश के छतरपुर डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और यहीं पर ही है आपका UNESCO site Khajuraho group of monuments. आपको जानना चाहिए इनको 950 से 1050 एडी के बीच चंदेला डायनेस्टी द्वारा बिल्ड किया गया था, जो भी यहाँ पर टेम्पल्स हैं। और ये अपने नागरा स्टाइल आर्किटेक्चर के लिए जानी जाती हैं और यहाँ पर नायिकास और डेटीज इस इनके स्कल्पचर्स यहाँ पर लोकेटेड हैं। आपको जानना चाहिए खजूरा का नाम जो है, जो कोम जो आपका डेट पाम होता है ना खजूर, उसी के नाम पर खजुराहो इसका नाम दिया गया है। और यहाँ पर जो टेम्पल्स हैं ये हिंदू साथ साथ जैन इन दोनों ही धर्मों से संबंधित हैं। बाकी आपको जानना चाहिए कि और वास्तव में यहाँ पर 85 टेम्पल्स थे, लेकिन अब केवल 20 ही सर्वाइव कर चुके हैं और 1850s के टाइम पर इनको रीडिस्कवर किया गया था।
India and which country recently inked a comprehensive economic partnership agreement CEPA? Question में पूछ रहे हैं कि भारत और किस देश ने हाल ही में एक व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौता यानी कि CEPA किया है। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है UAE, संयुक्त अरब अमीरात। जानेंगे इसके बारे में तो देखिए इंडिया और यूनाइटेड अरब अमीरात इन्होंने कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट इसको साइन किया है, जो कि दोनों देशों के बीच जो ट्रेड होता है उसमें उसको मजबूती देने का कार्य करेगा और उसको फ्लेक्सिबल बनाएगा। आपको जानना चाहिए यूनाइटेड अरब अमीरात ये इंडिया का थर्ड लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है और भारत का जो इस वक्त जो लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है वो यूएस है। पहले चाइना था लेकिन अब यूएस हो चुका है, तो ऊपर नीचे चलता रहता है, कभी चाइना हो जाता है कभी यूएस हो जाता है, तो अब जो है फ़िलहाल यूएस है। और जो यूएई है ये भारत का सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन भी है। आपको जानना चाहिए कि अब इस जो ये CEPA है, पहले तो इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद होनी चाहिए, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट। इसके तहत अब जो दोनों ही के बीच जो ट्रेड होता है वो 60 बिलियन यूएस डॉलर का है। अब ये बढ़कर अगले पाँच सालों में 100 बिलियन यूएस डॉलर होने की उम्मीद है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि यूएई जो इंडियन गुड्स हैं, जो 99% इंडियन गुड्स हैं, उन पर जीरो ड्यूटी अगले पाँच साल में जो है अलाउ करेगा, लगाएगा, ठीक है, इस फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के तहत। और बदले में इंडिया ये 80% ऑफ गुड्स फ्रॉम यूएई इन पर 80% इन पर जो है ड्यूटी फ्री एसेस देगा 80% of goods from the UAE। यानी कि जो भारतीय गुड्स हैं, यानी कि 100 गुड्स यदि आ रहे हैं, 100 सामान यदि जा रहे हैं, तो उसमें से 99 सामान पर, निन्यानवे जो सामान है उस पर यूएई जीरो जीरो जो है ड्यूटी लगाएगा। और भारत अगर यूएई से जो 100 मान लीजिए सामान आ रहा है उसमें से 80 ऐसे सामान पर ड्यूटी फ्री एक्सेस उनको देगा, यानी जीरो ड्यूटी लगाएगा। और ये जो है अगले 10 साल में 90% भी होने की उम्मीद है। साथ ही आपको बता दें कि भारत में वही सामान जो है ड्यूटी फ्री एसेक्स की लिमिट में आएंगे यूएई से, जो कि जिनमें कि कम से कम 40% वैल्यू एडिशन यूएई में होता हो। तो ये सभी पॉइंट्स आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट से संबंधित है। Arunachal Pradesh and Mizoram celebrates their statehood on which day? Arunachal Pradesh और मिजोरम किस दिन अपना राज्य दिवस मनाते हैं? सही आंसर ऑप्शन सी है फरवरी ट्वेंटी, बीस फरवरी को।
तो 20 फरवरी 2022 को अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम इन दोनों ने ही अपना स्टेटहुड यानी कि फाउंडेशन डे मनाया है। आपको जानना चाहिए दोनों ही राज्यों को जो स्टेटहुड का दर्जा मिला था वो 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी, 20 फरवरी 1987 को मिला था और इसके लिए नाइन, जो फिफ्टी थर्ड अमेंडमेंट किया गया था 1986 में। आपको जानना चाहिए अरुणाचल प्रदेश जिसे land of the rising sun बोलते हैं, ये भारत का एक्सट्रीम नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में लोकेटेड है। इसको पहले नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नाम से जाना जाता था, NEFA। ये कई बार पूछा जाता है कि किस राज्य को पहले नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी के नाम से जाना जाता है, तो आंसर होगा आपका अरुणाचल प्रदेश। और ये जो है असम का पार्ट था। उसके बाद 1972, 1972 में इसको यूनियन टेरिटरी बनाया गया और पूर्ण राज्य का दर्जा इसको 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को दिया गया। इसी तरह से यदि हम मिजोरम की बात करें, इसको लैंड ऑफ मिजोस के नाम से जाना जाता था और लुसाई हिल्स डिस्ट्रिक्ट आता था एक आसाम के अंदर, तो वो था लुसाई हिल्स डिस्ट्रिक्ट आसाम के अंदर आता था, उसी को मिजोरम मतलब मिजोरम जो है पहले लुसाई हिल्स डिस्ट्रिक्ट के नाम से जाना जाता जब ये आसाम के अंदर था। उसके बाद फिर इसको मिजो हिल्स डिस्ट्रिक्ट बना दिया गया 1954 में। उसके बाद ये 1972 में यूनियन टेरिटरी बन गया और 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी 1987 को इसे पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। Ministry of Defence has inked a deal to design and develop high altitude pseudo satellite with which space startup. यानी कि रक्षा मंत्रालय ने किस अंतरिक्ष स्टार्टअप के साथ हाई एल्टीट्यूड सूडो सैटेलाइट को डिजाइन और विकसित करने के लिए समझौता किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है, new space research and technologies. देखिए तो जो ये new space research and technologies है, ये एक बेंगलुरु बेस्ड फर्म है। तो इसने और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक डील साइन की है जिसके तहत ये high altitude pseudo satellite HAPS इसको डिज़ाइन एंड डेवलप करेंगे। और ये डिफेंस मिनिस्ट्री का जो innovations for defence excellency initiative है IDEX, इसका एक पार्ट है। Ministry of Education has approved a new scheme named New India Literacy Programme for which time frame? पूछा जा रहा है कि शिक्षा मंत्रालय ने किस समय सीमा के लिए न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम नामक एक नई योजना को मंजूरी दी है। सही आंसर ऑप्शन सी है, फिस्कल ईयर 2022 टू 2027। जानेंगे इसके बारे में। देखिए मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने एक नई स्कीम को अप्रूव किया है जिसका नाम है न्यू इंडिया लिटरेसी प्रोग्राम और ये एडल्ट एजुकेशन पर आधारित है और अगले पाँच साल के लिए ये जो है जारी की गई है, अप्रूव की गई है। आपको बता दें इस प्रोग्राम का मकसद है कि जो भी ऐसे व्यक्ति हैं जो पंद्रह साल से या पंद्रह साल के हैं या फिर पंद्रह साल से ऊपर के हैं जो कि पढ़े लिखे नहीं हैं, तो उनको एजुकेट करना इस प्रोग्राम का मकसद है।
आपको बता दें एजुकेशन फॉर ऑल नई स्कीम है और इसको पहले अडल्ट एजुकेशन के नाम से जाना जाता था। इसको जो है फिस्कल ईयर 2022-2027 के लिए लॉन्च किया गया है और इसका जो बजट है यह एक हज़ार सैंतीस दशमलव नौ जीरो करोड़ रुपीस और अगले पाँच साल के लिए इसको लॉन्च किया गया है, जिसमें सेंट्रल शेयर है 700 करोड़ का और स्टेट्स का जो शेयर रहेगा वो तीन सौ सैंतीस दशमलव नौ जीरो करोड़ का रहेगा। और आपको बता दें ये जो पूरा प्रोग्राम है ये online teaching learning and assessment system यानी कि ओटलेस, इसके द्वारा इसको अकम्प्लिश किया जाएगा और इसमें नेशनल इंफॉर्मेटिक्स सेंटर, एनसीईआरटी और एनआईओएस पार्टनर रहेंगे। Which club won the 2021 FIFA Club World Cup final? 2021 FIFA club विश्व कप फाइनल किस क्लब ने जीता है? सही आंसर ऑप्शन ए है चेल्सी। तो देखिए चेल्सी ने यहाँ पर पलमीरास को हराकर दो एक से हराकर फीफा क्लब वर्ल्ड कप 2021 का फाइनल जीत लिया है। आपको बता दें ये टूर्नामेंट साउथ संयुक्त अरब अमीरात में हुआ। Twitter has partnered with which of the following to boost tips feature in India? Question में पूछ रहे हैं कि भारत में टिप्स फीचर को बढ़ावा देने के लिए ट्विटर ने निम्नलिखित में से किसके साथ साझेदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है पेटीएम। तो देखिए ट्विटर ने यहाँ पर पेमेंट्स पेटीएम पेमेंट गेटवे के साथ पार्टनरशिप की है अपना जो टिप्स फीचर है उसको भारत में और जो है मजबूत करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए। आपको बता दें टिप्स फीचर जो है ट्विटर का, इसके थ्रू कोई भी कंटेंट क्रिएटर है जो आपको पसंद है आप उसको कैश पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है, इस माइक्रो ब्लॉगिंग माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म यानी कि ट्विटर की सहायता से। और आपको बता दें नवंबर में नवंबर 2021 में इसको लॉन्च किया गया था टिप्स फीचर को और 18 साल से ज़्यादा का जो एज ग्रुप है वो सभी लोग इसको यूज़ कर सकते हैं अपने एंड्रॉयड प्लेटफॉर्म पर या फिर आईओएस प्लेटफॉर्म पर। और ये बंगाली, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, मराठी और तमिल लैंग्वेज में अवेलेबल है ये वाला फीचर। तो बेसिकली आप पैसा भेज सकते हैं जो भी आपका फेवरेट कंटेंट क्रिएटर है उसको। World Pangolin Day is celebrated on which day? विश्व पेंगोलिन दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन बी है थर्ड सैटरडे ऑफ फरवरी। तो देखिए वर्ल्ड पेंगोलिन डे ये जो फरवरी का तीसरा शनिवार आता है उस दिन मनाया जाता है, हर साल मनाया जाता है और इस बार ये 19 फरवरी 2022 को मनाया गया। इंडियाज ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट यानी कि GDP is likely to grow at what percent in fiscal year 22 according to latest edition of SBI's research report EcoRep. पूछ रहे हैं कि एसबीआई की जो शोध रिपोर्ट है इकोरेप के नवीनतम संस्करण के अनुसार वित्त वर्ष 22 में भारत का सकल घरेलू उत्पाद कितने प्रतिशत बढ़ने की संभावना है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा 8.8%।
अच्छा, इसी रिपोर्ट में एक बात ये भी कही गई है, मैंने इसको पहले रख दिया है, इसको भी आप ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज ना होइएगा। तो एसबीआई की रिसर्च रिपोर्ट है एक और, इन्होंने ये कहा है कि जो फिस्कल ईयर 22 है इसका जो थर्ड क्वार्टर है इसमें जो जीडीपी रहेगी 5.8% से बढ़ेगी, और जो पूरा फिस्कल ईयर है फिस्कल ईयर 22 यानी कि 2021-22, इसमें इन्होंने कहा है कि 8.8% रहने की संभावना है। पहले उन्होंने 9.3% कहा था। तो ये तो है थर्ड क्वार्टर के लिए 5.8%, और यदि हम पूरे फिस्कल ईयर 22 की बात करें तो यह है 8.8%। Union Home Minister Amit Shah has launched the smart card arms licence and Shastra app of which police. पूछ रहे हैं कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने किस पुलिस का स्मार्ट कार्ड आर्म्स लाइसेंस और शस्त्र ऐप लॉन्च किया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए है। So Union Home Minister Amit Shah has launched the smart card arms licence and Shastra app of Delhi police. तो दिल्ली पुलिस का सेवेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी मनाई इन्होंने 16 फरवरी को, और उसी मौके पर इसको लॉन्च किया गया है। तो देखिए ये एक स्मार्ट कार्ड आर्म लाइसेंस है, एक तरह का लाइसेंस है यहाँ पर स्मार्ट कार्ड लाइसेंस, इसको लॉन्च किया है। जिनके पर जो आर्म्स रखते हैं उनके लिए एक लाइसेंस लॉन्च किया गया है। स्मार्ट जब जुड़, जुड़ जाता है इसका मतलब कोई ऐप होगी जिससे आप उसको दिखा सकते हैं, डिजिटली उसको यूज़ कर सकते हैं। स्मार्ट का मतलब ये होता है। साथ ही उन्होंने शस्त्र ऐप लॉन्च की है दिल्ली पुलिस की, ठीक है। तो इसके थ्रू क्या हो सकता है, आ, आपका जो लाइसेंस है वो कभी भी चेक किया जा सकता है, डिजिटली उसको चेक किया जा सकता है। तो ये फ़ायदा रहेगा दिल्ली पुलिस के लिए। World Day of Social Justice is observed on which day? विश्व सामाजिक न्याय दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन सी है 20 फरवरी को। तो 20 फरवरी को World Day of Social Justice मनाया जाता है। आपको जानना चाहिए कि जो ये आईएलओ है, ठीक है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, तो इसका जो declaration on social justice for a fair globalisation है ये 10 जून 2008 को एडॉप्ट किया गया था। इस डेट का इससे संबंध नहीं है, ये मैं आपको बता रहा हूँ कि सोशल, सोशल जस्टिस से संबंधित है ना, इसलिए 10 जून 2008 को जो है इसको अडॉप्ट किया गया था। जो पीसीएस टाइप के एग्जाम होते हैं उसमें पूछ लेते हैं कभी-कभी इस तरह के फैक्ट। बाकी आपको जानना चाहिए इस बार इसका थीम रहेगा world day of social justice का, achieving social justice through formal employment. Soil health card day is observed on which day? मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर ऑप्शन बी है 19 फरवरी। तो 19 फरवरी को हर साल भारत में सोयल हेल्थ कार्ड डे मनाया जाता है। आपको जानना चाहिए सोयल हेल्थ कार्ड स्कीम जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 19 फरवरी 2015 को सूरतगढ़ राजस्थान से लॉन्च की गई थी। आपको बता दें कि जो ये सोयल हेल्थ कार्ड एस एच सी है, ये फार्मर्स को जो उनके खेत की जो सो-, सोयल है, जो मिट्टी है, उसके न्यूट्रिएंट स्टेटस के बारे में बताती है। किस तरह का न्यूट्रिएंट है, उसमें किस चीज़ की कमी है, किस चीज़ की अधिकता है, वो बताती है। उसी के हिसाब से फिर वो जो है उसमें उसकी मात्रा को जो है वो कर सकते हैं, अ, मतलब मात्रा को फिक्स कर सकते हैं उसको, ठीक है, उसी के हिसाब से। तो ये आपके कार्ड में बताया जाता है इस कार्ड के through. Which team won men's title in senior national volleyball championship 2021-22? Senior national volleyball championship 2021-22 में किस टीम ने पुरुषों का खिताब जीता है? सही आंसर ऑप्शन सी है हरियाणा। तो देखिए हरियाणा की मेंस टीम और केरला की विमेंस टीम, इन्होंने सत्तरवीं सीनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप जो कि बीजू पटनायक इंडोर स्टेडियम उड़ीसा में हुई है, इसको जीत लिया। यानी कि मेंस टीम जीता है हरियाणा की और विमेंस टीम जीती है केरल की, और दोनों ने ही इंडियन रेलवेज को हराया है। हरियाणा मेंस टीम ने तीन जीरो से हराया और जो केरल की जो वीमेन टीम है इसने इंडियन रेलवे को थ्री वन से हराकर ये ट्रॉफी जीती है, चैंपियनशिप जीती है। चलिए अब देखते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर। Who is, ये क्वेश्चन में थोड़ा गलत हो गया, ये आगे पीछे हो गया, ये ऐसे देखेंगे। Who is the only other athlete apart from Mirabai Chanu to have won an Olympics medal in weightlifting? Answer is Karnam Malleswari. Which country's PM invoked Emergencies Act to quell trucker, trucker led protest against Covid health rules, जो कि हमने अभी क्वेश्चन में पढ़ा था, है ना, एमसीक्यू फॉर्मेट में, तो आंसर कनाडा है। The scheduled tribes are promised political reservation under which article of the Constitution of India? Answer is Article 332. Agriculture Products Export Development Authority celebrated its 36th Foundation Day on which day? Answer is 13 February 2022. Finance Minister Nirmala Sitharaman participated in the first G20 Finance Ministers and Central Bank Governors meeting under G20 presidency of which country? Answer is Indonesia. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। चलिए आज के इंग्लिश के शब्द देखते हैं। Russia starts nuclear drills, Biden says war imminent. तो आज का हमारा शब्द है इमिनेंट। बहुत प्यारा शब्द है, कई बार आपको न्यूज़पेपर में देखने के लिए मिलेगा और जो आपका एग्जाम आता है ना पैराग्राफ्स वगैरह, उनमें भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो इमिनेंट का मतलब होता है बहुत शीघ्र, लगभग निश्चित रूप से घटित होने वाली, ठीक है, ऐसी कोई घटना जो कि घटित होने वाली है, जिसके बारे में पूरी आशंका है आपको कि ये होने ही वाली है, इसे कोई रोक नहीं सकता, इस तरह की चीज़ को बोलते हैं इमिनेंट। जैसे यहाँ पर क्या कह रहे हैं, रशिया ने जो है अपनी न्यूक्लियर ड्रिल्स स्टार्ट कर दी है, यानी कि जो न्यूक्लियर से संबंधित जो इनकी एक्सरसाइज है उसको शुरू कर दिया है। और यूएस के प्रेसिडेंट बाइडन कह रहे हैं कि वॉर इमिनेंट है, यानी कि वॉर जो है होने वाला है, ठीक है, क्योंकि रशिया की इस तरह की जिस तरह की कंडीशन है, जिस तरह से रशिया की एक्टिविटी है, उससे जो बाइडन यूएस प्रेसिडेंट कह रहे हैं कि वॉर इमिनेंट है, वॉर होने की बिल्कुल आशंका है, ये होना ही है।
ठीक है, इमिनेंट का मतलब ये होता है। जैसे यहाँ पर देखें, heavy rainfall means that flooding is imminent. Heavy rainfall का मतलब है कि जो फ्लडिंग है वो एमिनेंट है, वो होनी ही है, तो उसको बोलते हैं इमिनेंट। अगला है हमारे पास जर्नलिस्ट एब्सकॉन्डिंग से जम्मू एंड कश्मीर पुलिस। तो हमारा शब्द है एब्सकॉन्डिंग, एब्सकॉन्ड। तो देखिए जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस कह रही है कि जो ये जर्नलिस्ट, जो ये जर्नलिस्ट है ना, होंगे किसी चीज़ में ये फंसे हुए या फिर किसी चीज़ में नाम आया होगा इनका किसी मैटर में, तो ये अभी एब्सकॉन्डिंग है। एब्सकॉन्डिंग का मतलब क्या होता है? फरार, किसी स्थान से फरार होना। तो ये अभी फरार है, इनको अरेस्ट नहीं किया गया है, फरार है, इनका कुछ पता नहीं है कि कहाँ पर हैं, भागे हुए हैं। तो ये कहा है जम्मू एंड कश्मीर की पुलिस ने, absconding, to abscond from prison, prison से भाग जाना, प्रिजन से फरार होना। चलिए अब देखते हैं आज के assignment questions. India and which country hold third defence cooperation dialogue? India and which country held fourth home affairs dialogue recently? India services sector export to reach 1 trillion US dollar by which year? White cheeked macaque recently discovered in which state? देखिए वाला क्वेश्चन भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि भारत में पहली बार वाइट चिक्ड मकैक जो है पाया गया है। नेक्स्ट है Geeta Shri Sandhya Mukhopadhyay who passed away recently at 91 was a noted. तो आपको ये बताना है कि क्या थी, इनका हाल ही में निधन हो गया है, क्या थी, साइंटिस्ट थी, डॉक्टर थी, सिंगर थी या फिर क्या थी, ये आपको बताना है। तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो अभी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.